वो जंग शुरू हो चुकी है जिसका इंतजार पूरी दुनिया को है। ये हर कोई जानना चाहता है कि आखिर क्या होगा जब इजरायल के डिफेंस फोर्स गाजा के अंदर प्रवेश करेगी। लेकिन गाजा में प्रवेश करते ही, गाजा में कदम रखते ही इजरायल की आर्मी पर गाज गिरी है। गाजा के बॉर्डर में घुसते वक्त hamas के खूंखार लड़ाकों से इजरायल डिफेंस फोर्स की पहली भिड़ंत का नतीजा सामने आ चुका है। गाजा के किसीफुम इलाके के पास इजरायल डिफेंस फोर्स ने छापेमारी की कोशिश की थी, लेकिन वहां अचानक इजरायल की आर्मी पर hamas के लड़ाकों ने अटैक कर दिया। hamas के लड़ाकों ने इजरायल के मरकावा टैंक पर एंटी टैंक मिसाइल लॉन्च कर दी, जिसमें एक इजरायली सैनिक मारा गया है और कई घायल हुए हैं। गाजा को hamas ने एक ऐसा किला बना दिया है जिसको जीतने के लिए इजरायल को भारी कुर्बानी देनी पड़ सकती है, और ये बात पहली खतरनाक खूनी झड़प से समझ में आ रही है। अभी दो दिन पहले ही इजरायल आर्मी के chief of staff Herzi Halevi ने अपने कमांडर्स को संबोधित करते हुए कहा था कि गाजा पर इजरायल के द्वारा की जा रही एयर स्ट्राइक से ये ना समझा जाए कि hamas कमजोर हो गया है। जब इजरायल की सेना गाजा के अंदर घुसेगी तो ये मानकर चलेगी कि hamas को एयर स्ट्राइक में शून्य नुकसान हुआ है, तभी आप पूरी ताकत लगाकर hamas से लड़ पाएंगे। इजरायल के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की ये बात सही होने में सिर्फ दो दिन का वक्त लगा और ये नजर आ गया कि अभी भी गाजा की जमीन पर hamas की पकड़ कितनी मजबूत है। गाजा के अंदर घने इलाकों की गलियों में कैसे खून खराबा होने वाला है, इसकी पूरी तस्वीर समझना जरूरी है। गाजा की गलियों में सेना ऐसी सजी हुई है, अगर इजरायल की सेना गाजा में घुसी तो उसका सामना गाजा के इन लड़ाकों से होगा। इजरायल का दावा है कि उसकी सेना जमीन के रास्ते गाजा में दाखिल होने को तैयार है। इजरायल की सेना गाजा बॉर्डर पर डटी हुई है। हवाई रास्ते इजरायल गाजा को जमींदोज करने में लगा है। इजरायल की सेना जमीन पर भी जबरदस्त एक्शन में दिखाई दे रही है।
इजरायल की सेना की योजना मरकावा टैंक के साथ गाजा की गलियों में दाखिल होने की है। इजरायल का मरकावा दुनिया का सबसे सीक्रेट टैंक के रूप में पहचाना जाता है, जिस टैंक के खिलाफ अचूक मानी जाने वाली मिसाइल भी नाकाम हो जाती है। लेकिन गाजा का दावा है कि वह इन टैंकों को भी फोड़ सकता है। इजरायल की सेना जमीन के रास्ते गाजा में किसी भी वक्त दाखिल हो सकती है, लेकिन गाजा भी उनको मुंहतोड़ जवाब देने के लिए तैयार है। अब सवाल यह है कि गाजा में hamas इजरायल के सैनिकों का मुकाबला कैसे करेगा? इजरायल की सेना को रोकने के लिए hamas के पास और क्या है? गाजा को लेकर पूरी दुनिया इस वक्त सिर्फ तीन सवाल पूछ रही है। पहला सवाल, इजरायल की सेना अगर गाजा में घुसेगी तो hamas खुद को कैसे बचाएगा? दूसरा सवाल, इजरायल हमला करेगा तो hamas के सामने सबसे बड़ा डिफेंस क्या है? तीसरा सवाल, इजरायल की सेना अगर गाजा में दाखिल होने में कामयाब हो गई तो hamas इजरायल को कैसे हरा सकता है या फिर उसे बुरी तरह जख्मी कर सकता है? hamas की इस तैयारी को देखिए, ये तैयारी गाजा में स्ट्रीट फाइट के लिए हो रही है। इजरायल की फौज जब गाजा के बीचों बीच पहुंचने की कोशिश करेगी तो उसके सामने इस तरह का चैलेंज होगा। गाजा में hamas के लड़ाके मुकाबला करने को तैयार मिलेंगे। वहीं इजरायल की सेना की एक टुकड़ी गाजा के बॉर्डर के अंदर दाखिल होने के लिए जंग लड़ रही है। वहीं दूसरी टुकड़ी गाजा में स्ट्रीट फाइट की तैयारी कर रही है। गाजा को लेकर पूरा ऑपरेशन या कहें कि जंग कितनी खतरनाक हो सकती है, इसका अंदाजा आप इन तस्वीरों से लगा सकते हैं। इस वक्त गाजा पर इजरायल की सेना बड़े पैमाने पर बमबारी कर रही है। बावजूद इसके गाजा इजरायल से लोहा लेने के फुल मूड में है। और गाजा के किले को तोड़ने के लिए अब इजरायल की खुफिया एजेंसी शिन बेत ने भी एक प्लान तैयार किया है।
सात अक्टूबर को इजरायल के दक्षिणी हिस्से में जब hamas के आतंकी घुस गए और सैकड़ों लोगों का कत्ल किया तो पूरी दुनिया में मोसाद की आलोचना हो रही थी, लेकिन असल जिम्मेदारी मोसाद से ज्यादा शिन बेत की थी, जो इजरायल की एक और खुफिया एजेंसी है।
इजरायल में दो प्रमुख खुफिया एजेंसियां हैं। पहली मोसाद, जो विदेशों के अंदर खुफिया सूचनाएं इकट्ठा करती है, और दूसरी शिन बेत, जो कि इजरायल की मिलिट्री इंटेलिजेंस का काम करती है। यानी जब हमला इजरायल के अंदर हुआ तो इजरायल की मिलिट्री को आगाह करना शिन बेत का काम था, लेकिन शिन बेत यह काम नहीं कर सकी और इसके लिए शिन बेत के हेड रोनेन बार ने पूरी जिम्मेदारी भी ली है। रोनेन बार ने इसके लिए माफी मांगते हुए यह भी कहा कि hamas ने सात अक्टूबर को इजरायल में जो किया है उसके बाद वो समझ ले कि अब इजरायल के इंतकाम की कोई सीमा नहीं होगी।
शिन बेत के हेड रोनन बार ने एक नई यूनिट बनाई है जिसका नाम है निली। यह यूनिट विशेष रूप से hamas की आर्मी अल कस्साम की नुखबा कमांडो यूनिट को खत्म करने के लिए बनाई गई है। निली हिब्रू भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है यह झूठ है कि इजरायल का कभी अंत होगा। शिन बेत की निली यूनिट को यह जिम्मा सौंपा गया है कि वो सात अक्टूबर को इजरायल पर हमला करने वाले नुखबा के सभी आतंकी कमांडो को जान से मारकर बदला लेगी। सात अक्टूबर को hamas की आर्मी की जिस यूनिट ने आतंकी हमला किया था उसका नाम नुखबा है। सात अक्टूबर को नुखबा के करीब ढाई हजार आतंकी दक्षिण इजरायल के इलाके में घुसे थे और लगातार दो हफ्ते तक यह ऑपरेशन चला था, जिसमें पंद्रह सौ के करीब नुखबा कमांडो इजरायल की आर्मी ने कॉम्बैट ऑपरेशन में मार गिराए थे।
टाइम्स ऑफ इजराइल ने एक खबर छापी कि नुखबा का एक आतंकी कमांडो पिछले सोलह दिनों से दक्षिणी इजराइल यानी जिस हिस्से में हम लोग हैं वहां छिपा हुआ है और जब भी इस आतंकी कमांडो ने गाजा पट्टी में घुसने की कोशिश की तब इजराइल डिफेंस फोर्स ने इसे पकड़ लिया।
hamas की आर्मी अल कस्साम के नुखबा पर इजरायलियों का सबसे ज्यादा गुस्सा फूट रहा है। इजरायल के अखबार टाइम्स ऑफ इजरायल ने यह खबर छापी है कि इजरायल की एयरफोर्स ने नुखबा के दो कमांडो रविवार को एयर स्ट्राइक में मार डाले हैं। इसी नुखबा की करतूतों की वजह से आज पूरा गाजा जल रहा है। अगर hamas के इस खतरनाक यूनिट ने दरिंदगी नहीं दिखाई होती तो आज इजरायल और गाजा के बीच यह खतरनाक जंग नहीं चल रही होती। यह इस वक्त की गाजा की ड्रोन फुटेज है। ऊपर से गाजा सीमेंट की इमारतों का कब्रिस्तान नजर आ रहा है। यह घर, फ्लैट, बाजार, दुकान कभी हंसियों से गुलजार थे, लेकिन अब ये सब बियाबान हो चुके हैं। फिलिस्तीन के अखबारों की रिपोर्ट्स के मुताबिक अब तक इजरायल की एयरफोर्स छह हज़ार इमारतों को जमींदोज कर चुकी है और इस तबाही में चौदह हज़ार से ज्यादा फ्लैट्स तबाह हो चुके हैं। इजरायल की एयरफोर्स अब तक गाजा के साठ सरकारी भवनों को भी तबाह कर चुकी है। इजरायल की एयरफोर्स इसलिए भी इन ऊंचे टावर्स को निशाना बना रही है क्योंकि वो ये नहीं चाहती कि बाद में इन ऊंचे टावर्स का इस्तेमाल स्नाइपर्स कर सकें। ऐसी तबाही गाजा के अंदर होगी ये पूरी दुनिया को अंदाजा नहीं था। इजरायल के इंतकाम की कोई सीमा नहीं और गाजा के लोगों के दुख की भी इस वक्त कोई सीमा नहीं है। ये एक फिलिस्तीनी महिला है जिसने इस तबाही में अपना परिवार खो दिया है।
وبالنسبة للشهيد هو على خط واحد مع باقي الشهداء ومع المنتظرين إلى تحقيق النصر، وهي معركة حق وباطل، هي معركة حق وباطل أينما كانت، أهل الحق واحد وأهل الباطل واحد، والحق منتصر قطعا لا محالة.
Gaza के लिए ये एक आम त्रासदी हो गई है, जहां हर दिन एयर स्ट्राइक होती है, सैकड़ों लोग मारे जाते हैं। अब तक करीब चौदह हजार लोग घायल हो चुके हैं, करीब पांच हजार लोग मारे जा चुके हैं। इनमें से करीब दो हजार छोटे बच्चे हैं और एक हजार महिलाएं हैं। hamas और इजरायल की इस लड़ाई में आम लोग बुरी तरह से पिस रहे हैं।
معظم الإصابات والشهداء الذين وصلوا إلى مستشفى شهداء الأقصى من النازحين، يعني هناك أعداد كبيرة من النازحين وصل إلى مستشفى شهداء الأقصى، معظمهم يأونهم في منازل أقاربهم، ووصلوا إلينا عبارة عن جثث وأشلاء مقطعة. أكثر من تسعين شهيد وصلنا منذ الصباح الباكر إلى مستشفى شهداء الأقصى في المحافظة الوسطى، وأكثر وكما تسمع دوي القصف بجوار مستشفى شهداء الأقصى الآن.
फिलिस्तीन के अखबारों के मुताबिक उत्तर गाजा के दो अस्पताल अल शिफा और अल कुद्स को भी इजरायल डिफेंस फोर्स की तरफ से खाली करने के लिए कहा गया है। ऐसे में गाजा के अंदर चिकित्सा का काम लगातार प्रभावित हो रहा है। और ये सारी तबाही क्यों मची हुई है? क्योंकि ये इजरायल के वो लोग हैं जिनके परिवार के सदस्यों को hamas ने बंधक बना रखा है। इसराइल डिफेंस फोर्स के मुताबिक दो सौ से ढाई सौ लोग इस वक्त hamas की कैद में हैं और इसराइल के अंदर इनके परिवार विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, नारे लगा रहे हैं कि लोगों को रिहा किया जाए और साथ ही बंधकों की तस्वीरें भी हैं। ये एक बहुत बड़ा द्वंद्व है जो पूरी दुनिया में चल रहा है। यूरोप के तमाम देशों में फिलिस्तीन के लोग विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं और उनकी मांग एक ही है कि किसी भी तरह गाजा के अंदर सीज फायर करवाया जाए ताकि गाजा में लोगों का मरना बंद हो। जबकि दूसरी तरफ इजरायल के समर्थक वो लोग हैं जो ये कह रहे हैं कि hamas ने जो किया है उसकी सजा देने का हक इजरायल के पास है।
सात अक्टूबर को इजरायल के दक्षिणी हिस्से में जब hamas के आतंकी घुस गए और सैकड़ों लोगों का कत्ल किया तो पूरी दुनिया में मोसाद की आलोचना हो रही थी, लेकिन असल जिम्मेदारी मोसाद से ज्यादा शिन बेत की थी, जो इजरायल की एक और खुफिया एजेंसी।
इजरायल और फिलिस्तीन की इस जंग ने पूरी दुनिया के अंदर कई इलाकों में एक सांप्रदायिक तनाव को जन्म दिया है, जिसका असर अमेरिका और यूरोप के तमाम इलाकों में नजर आ रहा है। ताजा खबर यह है कि अमेरिका में शनिवार की सुबह डेट्रॉयट सिनेगॉग की अध्यक्ष सामंथा वोल की चाकू मारकर हत्या कर दी गई। सामंथा एक यहूदी धर्मस्थल का काम देखती थी। लंदन में फिलिस्तीन का समर्थन और इजरायल का समर्थन करने वालों के बीच भी होड़ नजर आ रही है। पहले फिलिस्तीन के समर्थकों ने लंदन के अंदर एक बड़ा विरोध प्रदर्शन किया। यूरोप के कई अखबारों ने दावा किया कि फिलिस्तीन के समर्थन में एक लाख लोग उतर आए थे कई लोगों ने इस प्रदर्शन में आपत्तिजनक नारे लगाए थे, जिनके खिलाफ कार्रवाई हुई है। वहीं दूसरी तरफ इस प्रदर्शन के बाद प्रतिक्रिया में दस हजार लोगों ने ही लंदन में प्रदर्शन किया और वो इजरायल के समर्थन में प्रदर्शन कर रहे थे। स्पेन में भी ऐसे ही प्रदर्शन हो रहे हैं।
Esto se va a repetir cada X, cada ciertos años se va repitiendo la misma historia. Si no buscamos una solución fija, que el Estado sionista eh, respete las leyes internacionales, no va a haber una solución a corto plazo. Lo que está pasando ahora pasó hace diez años y volverá a pasar de aquí a diez años otra vez.
Spain के बार्सिलोना में एक बहुत बड़ा विरोध प्रदर्शन हुआ है। हजारों लोग फिलिस्तीन के झंडे लेकर बार्सिलोना में उतर गए। ये लोग फिलिस्तीन के समर्थन में नारे लगा रहे थे और तुरंत सीज फायर करने की मांग कर रहे थे।
No servirá para nada porque los, los autores de las masacres y los autores y los cómplices de las masacres no estaban, ni el Estado de Israel, ni Estados Unidos, ni la Unión Europea en general. Todos los que estaban allá son títeres, no, no, no tienen ninguna autoridad, ni tienen ninguna voluntad en solo, ni, ni pueden solucionarlo.
युद्ध की विभीषिका इतनी बड़ी है कि रफा क्रॉसिंग के पास भी जब इजरायल के टैंक का एक फायर हुआ तो इजिप्ट में हड़कंप मच गया। बाद में इजिप्ट की फोर्स की तरफ से यह सफाई दी गई कि इजरायल ने मान लिया है कि यह फायर गलती से हुआ था। कुल मिलाकर अगर गाजा की तबाही को नहीं रोका गया तो जल्द ही पूरा वेस्ट एशिया और अरब खौलने लगेगा।